Hello and welcome to Mama's hygienic canteen. आज हम ब्रेड से एक ऐसा सैंडविच बनाने जा रहे हैं जो बाज़ार के सैंडविच को भी फेल कर देगा। जब ये बनाकर आप अपने बच्चों को देंगे तो वो तो आपके फ़ैन ही हो जाएंगे। तो चलिए बनाते हैं mayo sandwich in different taste and in different style. इसके लिए ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए, सभी चीज़ें घर में ही अवेलेबल हो जाती हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर ली है दो गाजर लिए मैंने, यानी कि CARROT, जिसे मैंने grate करके रख लिया है, और एक CUCUMBER यानी खीरा। आप ककड़ी भी यूज़ कर सकते हैं, उसको भी मैंने grate करके रख लिया है। चलते चलते हम मिक्स करते करते जानते हैं इसमें क्या क्या स्पाइसेस मैंने डाले हैं और गाजर खीरा को मैंने क्या किया है, उसको आगे का प्रोसेस क्या है। तो सबसे पहले मैंने गाजर और खीरा को एक बोल में ट्रांसफ़र कर दिया है और अब इसमें ऐड करेंगे Butter. Butter मैंने मेल्ट करके लिया है क्योंकि अगर हम पीसेस में डालेंगे तो वो अच्छे से घुलेगा नहीं इसमें, इसलिए मैंने मेल्ट कर लिया है। और फिर उसके बाद यहाँ पर ऐड किया है Funfood का mayonnaise. आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं, आप घर का बना मेयोनेज़ भी यूज़ कर सकते हैं। तीन टेबल स्पून मेयोनेज़ ऐड की है। उसके बाद मैंने डाला है red chili flax, mix herbs और उसके बाद Black pepper to pinch और नमक। नमक थोड़ा कम ही डालें क्योंकि Butter जो हमने यूज़ किया है उसमें भी ऑलरेडी नमक होता है, तो थोड़ा सा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपकी वेजेस ज़्यादा हैं तो आप Salt की मात्रा बढ़ा भी सकते हैं। और फिर जाएगा इसमें धनिया पत्ता जो कि मैंने पहले ही चॉप करके रखे हुए थे। और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे अनार के दाने यानी कि Pomegranate. उसको पील करके मैंने पहले से ही दाने निकाल के रखे थे, वो दाने हम इसमें डालेंगे। बहुत ही अमेजिंग टेस्ट आएगा इस अनार के दानों का, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बस इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमारी स्टफिंग तैयार हो गई है ब्रेड पर लगने के लिए। यहाँ पर मैं फिर आपको बोलना चाहूँगी कि ब्रेड हम यूज़ कर रहे हैं उसके साइड्स को कट करेंगे, लेकिन वो कटा हुआ जो साइड्स होता है उसको फेंके नहीं, उसे बहुत सारी चीज़ों में यूज़ कर सकते हैं। आगे चलते हैं अपने प्रोसेस की तरफ। अब एक ब्रेड पर हम Butter की लेयर करेंगे और उसके बाद इक्वली स्टफिंग को फिल कर देंगे। अब दूसरी ब्रेड पर भी हम Butter लगा देंगे और उसके बाद इस पर स्प्रिंकल करेंगे Black pepper. आप Black pepper टोटली ऑप्शनल है, आप चाहें तो कर भी सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। और Black pepper की जगह आप मिक्स herbs या oregano flax डालना चाहें तो वो भी डाल सकते हैं। हम दोनों स्टफिंग वाली ब्रेड को और इस वाली ब्रेड को दोनों को आपस में एक दूसरे के ऊपर रख देंगे। मैंने यहाँ पर इस सैंडविच को ग्रिल किया है, आप चाहें तो तवे पर भी सेक सकते हैं और अगर ऐसे भी खाना चाहें तो ये ऐसे भी बहुत ही टेस्टी, बहुत ही चीज़ी, बहुत ही यम्मी लगता है। देखिए मैंने यहाँ पर इस तरह से ब्रेड को ग्रिल कर लिया है और बहुत ही अच्छा लग रहा है, देखने में भी बहुत अच्छा लग रहा है और बच्चों के तो ये फेवरेट ही हैं। बहुत ही क्रिस्पी है, बहुत ही हेल्दी, बहुत ही हाइजीनिक, बहुत ही क्रीमी mayo sandwich बनकर तैयार है। और ज़्यादा तामझाम करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी मुझे, बात करते करते ही हमारा ये सैंडविच तैयार हो गया है। तो देर किस बात की है, बनाइए, खाइए और खिलाइए और कमेंट में जाकर ज़रूर बताइएगा कि कैसी बनी थी। तो चलिए मिलते हैं एक नई recipe के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अपनों का ध्यान रखिए। Thank you.